सदावत्सले मातृभूमि हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जज K M Joseph, honourable justice K M Joseph की अध्यक्षता में पाँच जजों की bench election commission, chief election commission के अपॉइंटमेंट को लेकर वो इस समय एनालिसिस कर रही है। Honourable justice K M Joseph ने उस पर एक स्टेटमेंट भी दे दिया था और उन्होंने कहा कि सरकार चीफ इलेक्शन कमीशन अपॉइंट करते समय ये ध्यान रखती है कि इनका टेन्योर डेढ़ साल का, दो साल का, एक साल का रह गया है, इसलिए वो ये ध्यान रखते हुए चीफ इलेक्शन कमीशन को अपॉइंट करते हैं। और ऐसा चीफ इलेक्शन कमीशन जो दो साल डेढ़ साल के लिए बने, वो चीज़ों को समझ नहीं पाता, उसके पास समझने का समय नहीं होता और वो समझने से पहले रिटायर हो जाता है। इसलिए फ्री फेयर इलेक्शन के लिए चीफ इलेक्शन कमीशन का अपॉइंटमेंट एक कमीशन के द्वारा होना चाहिए और उस कमीशन में चीफ जस्टिस मेंबर होने चाहिए। अब वो कहते कि भाई इंडिपेंडेंट कमीशन बना दो, ये समझ में आता है, लेकिन जैसे ही उन्होंने कहा चीफ जस्टिस उसके मेंबर होने चाहिए तो फिर लोगों का दिमाग लगना स्वाभाविक है। हालांकि honourable justice K M Joseph तो उनकी तो राजनीति छोड़ दीजिए, उनका तो पूरा जीवन ही जुडिशरी में बीता, क्योंकि वो honourable justice K K Mathew retired from Supreme Court, law commission के अध्यक्ष रहे, उनके बेटे हैं, वो सुप्रीम कोर्ट में जज रहे। इसलिए honourable justice K M Joseph की तो पूरी लाइफ, जब वो पढ़ रहे थे तब भी Delhi में पढ़े और Delhi में पढ़कर Delhi में ही उन्होंने प्रैक्टिस शुरू करी थी। बाद में वो केरला गए जब Delhi में उनकी दाल गलती या Delhi में उनकी प्रैक्टिस नहीं चली होगी, क्योंकि Delhi की प्रैक्टिस तो बड़ी ख़तरनाक टाइप की प्रैक्टिस है, कोई भी लॉयर बहुत ज़्यादा, चूँकि सुप्रीम कोर्ट भी है और हाई कोर्ट भी है, इसलिए Delhi में प्रैक्टिस करने के लिए तो बड़ा भारी जिगर चाहिए होता है। Honourable justice K M Joseph Delhi में न रुक कर वो केरला चले गए। बाद में वो वहाँ से एलिवेट हुए और एलिवेट होकर वो सुप्रीम कोर्ट आए, वो उत्तराखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन गए। उत्तराखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने पर एक चीज़ जो वहाँ प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ था, वो प्रेसिडेंट रूल रावत जी की सरकार थी और वो प्रेसिडेंट रूल को उन्होंने ख़त्म करके रावत की सरकार को, कांग्रेस की सरकार को पुनः इस्टेब्लिश कर दिया था। ये उनकी उपलब्धि थी कांग्रेस के लिए, या मैं कहूँ कि उनके ये जजमेंट पूरे देश में बड़ी तेज़ी से फैला था। यही कारण है लोगों का कहना कि जब honourable justice K M Joseph का एलिवेशन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने प्रपोज किया तो केंद्र सरकार ने उस पर ऑब्जेक्शन लगा दिए थे। जनवरी 2018 में उनका नाम प्रपोज किया गया और ऑनरेबल जस्टिस इंदु इंदु मल्होत्रा का नाम प्रपोज किया गया था इंद्रू, इंदु मल्होत्रा के नाम का तो वारंट केंद्र सरकार ने इशू कर दिया था और उस वारंट के थ्रू उनका अपॉइंटमेंट हो गया, लेकिन के एम जोसेफ के नाम पर ऑब्जेक्शन लगा दिया था। हालांकि इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट की सीनियर एडवोकेट इंदिरा जयसिंह सौ लॉयर्स का सिग्नेचर लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन भी लाई थी ऑनरेबल जस्टिस दीपक मिश्रा की अदालत में, और उन्होंने ये कहा था कि ये इस पिटीशन में कोई जान नहीं है। वो कह रही थी कि इंदु मल्होत्रा का अपॉइंटमेंट रोक दिया जाए क्योंकि दो नाम प्रपोज हुए थे, दोनों का अपॉइंटमेंट होना चाहिए, नहीं तो इंदु मल्होत्रा का अपॉइंटमेंट रोक दिया जाना चाहिए। और रिकंसिडर करने के बाद, के एम जोसेफ का नाम रिकंसिडर करने के बाद उनका दोनों का अपॉइंटमेंट करना चाहिए। तो हालांकि उस समय दीपक मिश्रा ने ये कहते हुए रिट रिजेक्ट कर दी थी कि इसमें कोई जान नहीं है और ये केंद्र सरकार का अधिकार है कि वो इस विषय में पहुँचे। तो केंद्र सरकार ने क्या पूछा था? सुप्रीम कोर्ट से केंद्र सरकार ने ये कहा था कि बावन जजेस लाइन में हैं हाई कोर्ट के जो उनसे सीनियर हैं। दूसरी बात ये भी है कि ग्यारह चीफ जस्टिस उनसे सीनियर हैं। तो फिर सीनियरिटी के लिहाज से जब हम देखते हैं तो उन बावन जजेस जो ऑलरेडी हाई कोर्ट में हैं उनमें ये तिरपनवें नंबर पर हैं, इसको ध्यान रखना चाहिए। और अभी और बहुत सारे लॉयर्स हैं, बहुत सारे जजेस हैं, बहुत सारे चीफ जस्टिस हैं जो उनसे सीनियर हैं, इसलिए उन पर भी रिकंसीडर होना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये बात सुप्रीम कोर्ट में वापस आई तो इंदिरा वो तो फिर इंदु मल्होत्रा का तो अपॉइंटमेंट हो गया अप्रैल 2018 में, लेकिन चीफ जस्टिस ने दोबारा, यानी कि वो उस समय दीपक मिश्रा चीफ जस्टिस हुआ करते थे, दीपक मिश्रा ने दोबारा उनका नाम रिकमेंड कर दिया और ये कहा कि हमने बहुत माइन्यूटली देखा है, बहुत गहराई से देखा है और हमको ये एहसास हुआ है कि he is eligible for the post. तो जुलाई 2018 में के एम जोसेफ को भी एलिवेट सुप्रीम कोर्ट में कर दिया गया था। हम मान के चलें कि छः सात महीने उनको डिले कर दिया गया था, जिससे वो गंभीर परिणाम आगे चीफ जस्टिस बनने की प्रक्रिया में हो सकते हैं। तो के एम जोसेफ को इनका लोगों का ऐसा मानना है कि के एम जोसेफ को इस वजह से रोकने की कोशिश केंद्र सरकार ने की क्योंकि वो उत्तराखंड का जजमेंट कर चुके थे जो बीजेपी के अगेंस्ट में चला गया था, कांग्रेस की सरकार को रिस्टैब्लिश कर दिया था, ऐसा लोगों का मानना है। और सामान्य जन मेरिट देखने के बजाय इस तरह की चर्चाएं भी करता है। लेकिन सवाल यहाँ वहीं का वहीं है कि ऑनरेबल के के ऑनरेबल जस्टिस के एम जोसेफ की अदालत में चीफ इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट का नंबर आया तो उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया। उस स्टेटमेंट के अगेंस्ट में अब पब्लिक डिस्कोर्स में चर्चा तो होनी स्वाभाविक थी। तो दो चीफ पूर्व चीफ इलेक्शन कमीशन उनके स्टेटमेंट आए, एक तो N Gopalswami का आया और दूसरा कुरैशी का आया। तो गोपाल स्वामी और कुरैशी, कुरैशी मतलब एस वाई कुरैशी, तो N Gopalswami और एस वाई कुरैशी, कुरैशी का अपना अपना बयान है। एन वाई कुरैशी थोड़े दो वर्ष के लिए चीफ जस्टिस रहे। ये मुझे लगा ये वैसे ही है जैसे नजीब जंग जब तक एलजी रहे Delhi के तब तक वो ठीक ठाक चलते रहे, और जैसे ही Delhi के एलजी से वो रिमूव हुए तो वो आजकल स्टेटमेंट दे रहे हैं केंद्र सरकार के खिलाफ। ऐसा ही कुछ है सत्यपाल मलिक, जिनकी अपनी समाजवादी पार्टी से राजनीति शुरू हुई थी और आजकल वो बीजेपी को यानी कि केंद्र की सरकार को, यहाँ तक कि प्राइम मिनिस्टर को भी प्रश्न चिन्ह लगाने में पीछे नहीं हट रहे हैं और पब्लिक स्टेटमेंट दे रहे हैं अपनी राजनीति का। वैसा ही कुछ मुझे लगता है S Y Qureshi. S Y Qureshi ने ये कहा कि कोलेजियम सिस्टम बनना चाहिए साहब, कोलेजियम की तरह ही एक कोलेजियम बननी चाहिए जो चीफ इलेक्शन कमीशन का अपॉइंटमेंट करे। चीफ इलेक्शन कमीशन को टाइम कम मिलता है और उतने में वो समझ पाता। जो सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस कह रहे हैं वही बात एस वाई कुरैशी ने अपने पब्लिक डिस्कोर्स के स्टेटमेंट में दे डाली और उन्होंने इतिहास भूगोल बता दिया। सुप्रीम कोर्ट ने भी इतिहास भूगोल बताया था। उन्होंने कहा कभी आठ पौने नौ महीने पौने नौ साल का अपॉइंटमेंट हुआ कर, पहला अपॉइंटमेंट जो हुआ वो पौने नौ साल का हुआ था 1950 में, और अब फिर उसके बाद आप जो अपॉइंटमेंट कर रहे हैं वो तो धीरे धीरे कम होता जा रहा है और चीफ इलेक्शन कमीशन दो दो साल का होता जा रहा है, डेढ़ साल का होता जा रहा है, दो साल का, कभी कभी तो छः महीने आठ महीने का भी हो जा रहा है। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कहा, इसलिए कहा कि भाई फेयर इलेक्शन में थोड़ी समस्या है, मैकेनिज्म को बहाल करने में समस्या है, और यही बात कुरैशी साहब ने कर दी। लेकिन N Gopalswami ने जो स्टेटमेंट दिया सुप्रीम कोर्ट के ये, ये जो बयान था या जो, जो उनकी चिंता है, इसको गैर आवश्यक उन्होंने समझा। उन्होंने देखो उनकी बात को समझिए, उन्होंने कहा कि हमने जब चीफ इलेक्शन कमीशन 1991 में जब इसको एक सदस्य तीन सदस्य किया, तो जो आठ साल नौ साल की बातें हो रही हैं वो तब एक सिंगल चीफ इलेक्शन कमीशन हुआ करता था, मतलब इलेक्शन कमीशन अकेला होता था और वही चीफ होता था। तो अकेला होना, उसका अनुभव होना, और अब जब 1991 में टी एन शेषन बनाम सरकार हो गया था तो उसमें तीन सदस्य हो गए, तीन सदस्यों का जब इलेक्शन कमीशन हो गया तो ऐसी परिस्थिति में ये कहना कि चीफ इलेक्शन कमीशन का टेन्योर आठ वर्ष से घटाकर दो वर्ष कर दिया, ये उचित नहीं लगता। अब आगे उनकी बात समझिए। N Gopalswami ने एक बात और कही, उन्होंने कहा भाई चीफ इलेक्शन कमीशन अब अकेला नहीं रहा, तीन हो गए, तीन में छह वर्ष का मैक्सिमम टेन्योर है इस समय 1991 के कानून के अनुसार। अब कोई पाँच वर्ष बैठता है, कोई साढ़े पाँच वर्ष बैठता है, कोई छः वर्ष बैठता है, तो छः वर्ष इलेक्शन कमीशन बैठता है, इसमें चीफ इलेक्शन कमीशन का टेन्योर कम हो जाता है। अब तीनों एक साथ अपॉइंट हो गए तो फिर इन तीन में से चीफ इलेक्शन कमीशन कौन बैठेगा, तो ये एक, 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 एक महत्वपूर्ण प्रश्न पड़ जाएगा क्योंकि तीनों सीनियर होंगे।
दूसरी बात उन्होंने जो कही, उन्होंने कहा भाई पाँच वर्ष या छह वर्ष इलेक्शन कमीशन बैठता है, अगर चीफ के रूप में वो एक साल भी बैठता है, दो साल भी बैठता है, तो बाकी के जो दो जजेस हैं, दो, जो दो इलेक्शन कमीशन है, वो पाँच साल छः वर्ष के लिए, पाँच वर्ष या छः वर्ष के लिए बैठ से बैठे हुए हैं, वो उनके सहायक हो सकते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था टी एन शेषन बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, क्योंकि टी एन शेषन अपनी अति पर उतारू थे, लोगों को इलेक्शन कमीशन भी तभी पता लगा था कि आखिर इलेक्शन कमीशन क्या होता है। उसके बाद लिंगदोह ने भी बताया इलेक्शन कमीशन मतलब क्या होता है। तो इलेक्शन कमीशन के रूप में जब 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 टी एन शेषन बैठे और सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में कानून बनाकर उसको तीन सदस्यीय कर दिया, तो टी एन शेषन का मानना था कि वो अकेले डिसीजन करेंगे, दो उनके सहायक हैं, उनका डिसीजन में कोई रोल नहीं है। लेकिन वो कानून में तीनों को पा, बराबर पावर दी गई थी और ये कहा था कोई कोई भी डिसीजन लेगा तो इलेक्शन कमीशन दो एक से लेगा। चीफ इलेक्शन कमीशन का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि उसके पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर है। चीफ इलेक्शन कमीशन का मतलब ये है कि चीफ इलेक्शन कमीशन मतलब इलेक्शन वो हेड करेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड करेगा, लेकिन जब निर्णय होगा तो तीनों मिलकर निर्णय करेंगे और उसमें अगर डिफर्ड होता है तो तीन तो दो एक का निर्णय माना जाएगा। उसमें दो जो इलेक्शन कमीशन है और चीफ इलेक्शन कमीशन अलग चला जाता है तो भी चीफ इलेक्शन कमीशन अकेला रह जाता है, तो फिर उसका निर्णय नहीं माना जाएगा, निर्णय तो दो का माना जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट खुद तय कर चुका है कि भाई जब तीन का मतलब ये है कि मेजोरिटी से जजमेंट होना से डिसीजन होना चाहिए। अब टीएन शेषन चूंकि अपने मन की कर नहीं पाए क्योंकि तीन कर दिए गए, तो हो सकता है उस समय की सरकार को ये लगा भी हो कि नहीं टीएन शेषन जो है वो अपनी हदें पार कर रहे हैं या टीएन शेषन ज़्यादा अति कर रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में तीन सदस्यीय कर दो तो निर्णय ठीक हो जाएगा, क्योंकि अगर बायस कोई इलेक्शन कमीशन हो गया, चीफ इलेक्शन कमीशन बायस हो गया, तो फिर बड़ी भारी समस्या हो जाएगी। ऐसी परिस्थिति में N Gopalswami का कहना है कि जो चीफ इलेक्शन कमीशन है उसके दो सहायक इसलिए दिए गए हैं कि उन दोनों का लाभ लिया जा सके और सीनियरिटी के बेस पर वो दोनों भी उतने ही इक्वल पार्टिसिपेंट होते हैं। तो फिर यहाँ पर ये कहना कि चीफ इलेक्शन कमीशन का दो वर्ष का एक वर्ष का टेन्योर रह जाता है, तीन वर्ष का टेन्योर होता है, छह वर्ष पूरे नहीं मिलते, इससे कोई लाभ हानि होने वाला नहीं है। इसलिए ये गैर आवश्यक है ये कहना कि चीफ इलेक्शन कमीशन अनुभवहीनता का, उसमें अनुभव की कमी होती हो जाती है क्योंकि वो दो ही वर्ष बैठ पाता है। अब कुरैशी साहब ये यही कह रहे हैं कि वह why we Qureshi कि भाई ये जो है वो अनुभव की वाकई में कमी रह जाती है, उसको निर्णय करने का अवसर नहीं मिलता, जब तक वो सोच पाता तब तक बाहर चला जाता है। तो फिर बाकी दो इलेक्शन कमीशन N Gopalswami कहना था कि बाकी दो इलेक्शन कमीशन क्या कर रहे हैं, उनका क्या रोल है, क्या वो शांति से बैठे हैं, उनका कोई रोल नहीं है। ये महत्वपूर्ण बातें उन्होंने, उन दोनों ने अपनी अपनी कही। अब N Gopalswami का ये भी कहना है कि देखिए, जब तीनों बैठे हैं और उनमें दो बहुत अनुभवी हैं, तीसरा वाला जो चीफ इलेक्शन कमीशन बैठा वो भी उनमें से ही है, तो फिर इस तरह की बातें निराधार हैं। सवाल इसमें अब एक और है, सुप्रीम कोर्ट की जो चिंताएं हैं, बिना अभी हालांकि डिस्कशन अब शुरू हुआ है तो और सारी चीज़ें जो N Gopalswami ने कहा है वो भी सुप्रीम कोर्ट के संज्ञान में आएगी, ऑनरेबल जस्टिस के एम जोसेफ और उनकी बेंच के भी संज्ञान में आएगा ही। तो सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ये जो 30-30 35-35 दिन मिलते हैं, honourable justice U U Lalit का मामला सामने आया और honourable justice U U Lalit को बहुत कम समय मिला, उससे पहले आ, के जजेस को थोड़ा तब भी साल का, 9 महीने का, 10 महीने का टाइम मिला। तो जब honourable justice U U Lalit को ये एक महीना या उससे ज़्यादा का समय मिला तो क्या ये उनको समझने के लिए सफिशिएंट था? क्या कोलिजियम के द्वारा किया गया रिकमेंडेशन ठीक था जो जो तीन महीने जो जो एक महीने के लिए किया जाए? इससे पहले जब तक कोलिजियम उन्नीस सौ जब तक कोलिजियम उन्नीस सौ तिरानवे में नहीं बनी थी, उससे पहले ऑन ये जो तीन सीनियर मोस्ट जजेस में से या जजेस में से अपॉइंट किया जाता था कि भाई कौन चीफ जस्टिस होगा जो लंबे समय तक बैठ सके और उसका लाभ लिया जा सके। अब उसमें तो वो केशवानंद भारती, उसके बाद केशवानंद भारती के बाद बड़ा घपला हो गया था। उसके बाद ऑनरेबल जस्टिस रे को चीफ जस्टिस बना दिया गया था और तीन सीनियर जजेस, जस्टिस जस्टिस खन्ना, जस्टिस हेगड़े और तीसरे मैं भी नाम रिट्रेट करके बताऊंगा, तीन जजेस ने इस्तीफा दे दिया था क्योंकि ए एन रे को चीफ जस्टिस बना दिया गया था, वो चौथे नंबर के थे। तो ये संकट भी सामने आ गया था। इंदिरा गांधी ने अपॉइंटमेंट कर दिया था चौथे नंबर के, क्योंकि वो उनके फेवर के आदमी लगते थे। हालांकि उन्होंने फिर बाद में इंदिरा गांधी के खिलाफ ही ऑर्डर कर दिए क्योंकि वो चीफ जस्टिस बन गए। तो ये समस्या आती है, इसमें कोई शक नहीं। तो ये जो चीफ जस्टिस के लिए तीन, एक महीना दो महीने आपस में बैठकर तय कर लेते हैं कि भैया चलो तुम भी एक महीना बैठ लो, दो महीने बैठ लो, पंद्रह दिन बैठ लो, ठीक है, चीफ जस्टिस का तमगा लगा लो, तो ये कितना उचित है, ये भी एक सवाल है ये कितना उचित है। तो जब चीफ इलेक्शन कमीशन का मामला कोलेजियम के द्वारा आता है और उस कोलेजियम में ये रिकमेंड कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर के साथ चीफ जस्टिस होना चाहिए, तो चीफ जस्टिस की कोलेजियम में प्राइम मिनिस्टर और law minister, leader of opposition क्यों नहीं होना चाहिए? तो फिर एनजेएसी का जजमेंट अब कोड होना चाहिए यहाँ पर। और एनजेएसी का जो जजमेंट ऑनरेबल जस्टिस कहर जो जज जो जजमेंट कर गए और ये कह गए कि इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी, तो क्या कोलेजियम किस तरह की ये बात हो रही है? वी वाई कुरैशी किस तरह की कोलेजियम की बात कर रहे हैं? क्या ये कोलेजियम तीनों चीफ इलेक्शन कमीशन, तीनों इलेक्शन कमीशन बैठ के तय करेंगे आउटगोइंग सहित, या जो आ रहा है वो सहित उनकी कोलेजियम है, या फिर ये कोलेजियम टाइप की जो रिकमेंडेशन कर रहे हैं वी वाई कुरैशी साहब, वो वो उसमें prime minister, leader of opposition, law minister, ये वो सब होने चाहिए, या फिर वो कोलेजियम लेके जाकर चीफ इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट को भी सुप्रीम कोर्ट में ही देना चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट अपने कोलेजियम का अपना अपॉइंटमेंट करता है, हमारा भी कर दे, अच्छा हो जाएगा। मुझे लगता है ये बहुत सारे प्रश्न हैं जिनके जवाब N Gopalswami ने देने की कोशिश करी और उन्होंने कहा कि इस, इस सिस्टम में इंटरवेंशन की अभी आवश्यकता नहीं है, उनको महसूस नहीं हुई। उन्होंने कहा कि भाई अनुभव तो तीनों का ही समान है और जजमेंट भी तीनों का समान है, और अगर चीफ इलेक्शन कमीशन रॉन्ग भी रहता है और बाकी दो राइट रहते हैं तो दो एक से जो ऑर्डर होता है ये सुप्रीम कोर्ट खुद कह चुका है। तो फिर चीफ इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट को लेकर समय की बात कितनी आधारभूत है, ये सुप्रीम कोर्ट में जब केस चलेगा तो और सामने आएगी, और मुझे लगता है पार्टियां भी सामने निकाल कर लाएंगी, सरकार भी अपना पक्ष रखेगी, उसके बाद ही ये तय होगा। लेकिन प्रश्न खड़े कर दिए हैं गोपाल स्वामी, N Gopalswami जी ने। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।